IPL 2022 के लिए गुजरात टाइटंस और लखनऊ सुपर जायंट्स ने घोषित की अपनी खतरनाक प्लेइंग इलेवन। इन 11 धाकड़ खिलाड़ियों के साथ उतरेगी दोनों टीमें मैदान पर। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर हमारे चैनल Dev Cricket में। IPL 2022 में KL Rahul और हार्दिक पांड्या अपनी इस खतरनाक प्लेइंग इलेवन के साथ उतरेंगे मैदान पर। इस 2022 के आईपीएल में दो नई टीमें लखनऊ सुपर जायंट्स और गुजरात टाइटंस ने अपनी प्लेइंग इलेवन घोषित कर दी है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि दोनों टीमों की तरफ से कौन-कौन से खिलाड़ी हमें खेलते हुए नजर आएंगे। आखिरकार KL Rahul और हार्दिक पांड्या किस प्लेइंग इलेवन के साथ इस IPL 2022 में उतरने वाले हैं। इन दोनों नई टीमों के बारे में संपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे, तो दोस्तों बने रहे इस वीडियो के अंत तक। और साथ ही अगर आप भी चाहते हैं कि आप क्रिकेट से जुड़ी कोई भी खबर मिस ना कर पाए तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। और साथ ही अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी फेवरेट टीम इस IPL 2022 में शानदार परफॉर्मेंस करके दिखाए तो हमारे इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। हमने इस वीडियो का लाइक टारगेट रखा है मात्र 100 लाइक, तो उम्मीद है दोस्तों आप जल्दी इस लाइक टारगेट को पूरा करेंगे। तो चलिए दोस्तों हम बात करें दोनों टीमों की मजबूती और कमजोरी की, आखिरकार इस दोनों टीमों की क्या मजबूती और क्या कमजोरी रहने वाली है। तो दोस्तों हम बात करें गुजरात टाइटंस की टीम की, तो इस टीम के पास काफ़ी शानदार ऑलराउंडर खिलाड़ी मौजूद है जो कि टीम के लिए काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस करके दिखा सकते हैं। इस टीम के पास हार्दिक पांड्या के अलावा डोमिनिक ड्रेस, विजय शंकर, राहुल तेवतिया जैसे खतरनाक खिलाड़ी भी इस टीम का हिस्सा हैं जो कि इस टीम के लिए शानदार परफॉर्मेंस करके दिखा सकते हैं। इसके अलावा इस टीम के पास गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी भी काफ़ी मजबूत होने वाली है। इस टीम के पास काफ़ी अनुभवी खिलाड़ी मौजूद है। Mohammed Shami, Lockie Ferguson, Alzarri Joseph और रशीद खान जैसे खतरनाक खिलाड़ी इस टीम के पास मौजूद है जो कि इस टीम के लिए काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस करके दिखा सकते हैं। वहीं पर इस टीम के पास बैटिंग में भारतीय खिलाड़ियों की कमी इस टीम को रहेगी। शुभमन गिल के अलावा इस टीम के पास कोई भी बड़ा भारतीय बल्लेबाज मौजूद नहीं होने वाला है। वहीं पर अब हम बात करें लखनऊ सुपर जायंट्स की, तो इस टीम के ताकत की बात करें तो इस टीम की ताकत रहने वाले हैं इस टीम के ऑलराउंडर खिलाड़ी। इस टीम के पास एक से बढ़कर एक ऑलराउंडर खिलाड़ी मौजूद होने वाले हैं, जैसे Jason Holder, Krunal Pandya, Deepak Hooda, Krishnappa Stoinis जैसे पांच खतरनाक ऑलराउंडर खिलाड़ी इस टीम के पास मौजूद है जो कि इस आईपीएल के काफ़ी अनुभवी खिलाड़ी हैं, जो कि इस आईपीएल में काफ़ी शानदार फॉर्म में उतरने वाले हैं। इसके अलावा इस टीम में स्पिन खिलाड़ियों की कमी रहने वाली है। हालांकि रवि बिश्नोई जैसे बेहतरीन स्पिन गेंदबाज इस टीम के पास मौजूद होने वाले हैं, लेकिन इसके अलावा शाहबाज नदीम और क्रुणाल पांड्या के अलावा ज़्यादा बड़े नाम इस टीम के पास मौजूद नहीं होने वाले। लेकिन फिर भी देखा जाए तो लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम काफ़ी शानदार नजर आ रही है। तो चलिए दोस्तों अब हम जान लेते हैं दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन, आखिरकार किस प्लेइंग इलेवन के साथ दोनों टीमें मैदान पर उतरने वाली है।
तो दोस्तों, हम सबसे पहले बात करें गुजरात टाइटंस की प्लेइंग इलेवन की तो इस टीम की तरफ से हमें ओपनिंग पेयर में खेलते हुए दिखने वाले शुभमन गिल और रिद्धिमान शाह। रिद्धिमान शाह हमें जेसन रॉय के बाहर होने की वजह से इस टीम की तरफ से ओपनिंग पेयर में खेलते हुए दिखने वाले हैं। वहीं पर इस टीम की तरफ से हमें नंबर तीन पर खेलते हुए दिखेंगे गुलकीरत सिंह मान तो नंबर चार पर खेलते हुए दिखेंगे विजय शंकर। तो वहीं पर हमें इस टीम की तरफ से नंबर पाँच पर खेलते हुए दिखने वाले हैं इस टीम के कप्तान हार्दिक पांड्या। तो वहीं पर हमें नंबर छः पर खेलते हुए दिखेंगे मैथ्यू वेड तो नंबर सात पर खेलते हुए दिखेंगे राहुल तेवटिया। तो वहीं पर इस टीम की तरफ से नंबर आठ पर खेलते हुए दिखने वाले हैं डोपनिंग डार्कस तो नंबर नौ पर खेलते हुए दिखेंगे राशिद खान। वहीं पर टीम की तरफ से दसवें खिलाड़ी के रूप में नंबर दस पर खेलते हुए दिखने वाले हैं मोहम्मद शमी तो नंबर ग्यारह पर खेलते हुए दिखेंगे लोकी फर्ग्यूसन। देखा जाए तो इस टीम की गेंदबाजी और स्पिन गेंदबाजी काफ़ी मजबूत दिख रही है। वहीं पर अब हम बात करें लखनऊ सुपर जायंट्स की तो इस टीम की ओपनिंग करते हुए दिखेंगे इस टीम के कप्तान KL Rahul और Quinton de Kock. Quinton de Kock एक शानदार विकेट कीपर है जो कि टीम के लिए काफ़ी शानदार शुरुआत दिला सकते हैं। वहीं पर इस टीम की तरफ से नंबर तीन पर खेलते हुए दिखेंगे मनीष पांड्या तो नंबर चार पर खेलते हुए दिखेंगे मार्कस स्टोइनिस तो नंबर पाँच पर खेलते हुए दिखेंगे दीपक हुड्डा। तो वहीं पर हमें नंबर छः पर खेलते हुए दिखेंगे क्रुणाल पांड्या तो नंबर सात पर खेलते हुए दिखेंगे जेसन होल्डर। तो वहीं पर इस टीम की तरफ से नंबर आठ पर खेलते हुए दिखने वाले हैं कृष्णप्पा गौतम तो नंबर नौ पर खेलते हुए दिखेंगे रवि बिश्नोई। वहीं पर हमें नंबर दस पर खेलते हुए दिखेंगे मार्क वुड तो नंबर ग्यारह पर खेलते हुए दिखेंगे आवेश खान। इस टीम के पास काफ़ी बड़े ऑलराउंडर खिलाड़ी मौजूद है जो कि इस टीम के लिए बल्लेबाजी के साथ साथ शानदार गेंदबाजी भी करके दिखा सकते हैं। तो दोस्तों, देखा जाए तो फिलहाल लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम काफ़ी मजबूती पर दिख रही है। ऐसे में आपको क्या लगता है कि कौन सी टीम इस सीरीज में कमाल का परफॉर्मेंस करके दिखा सकती है? हमें अपने विचार कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए।